वाह my dear students, आप मुझे दिल से ढूंढ रहे थे और मैं आपके सामने आ गया। मैं mithilesh sir educationji में स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं vit vellore का जो फर्स्ट जो फेज है उसका अलॉटमेंट आज आया है, उसके बारे में कि कितने rank तक अभी कौन से ब्रांच गए हैं और इससे कि आगे क्या हो सकता है फेज टू में, इसका डिस्कशन हम इस वीडियो में करेंगे। उसके बाद आपके जो कुछ क्वेश्चंस है उसके मैं जवाब भी दूंगा कि अगर फर्स्ट राउंड में क्या करना चाहिए और क्या करेंगे तो क्या हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट का क्वेश्चंस आ रहे थे कि सर क्या क्या करना है आगे के पार्टिसिपेट के लिए, सीट एक्सेप्ट के लिए, सर पेमेंट कैसे करूं। सारा डिस्कशन इस वीडियो में करेंगे ताकि आप स्टूडेंट जिनके फेज टू में Counselling है, जिनका ट्वेंटी थाउजेंड से ज़्यादा rank है और सिक्सटी थाउजेंड rank तक है, उनका फोर्टीन्थ अगस्त से Counselling स्टार्ट हो रहा है, मतलब चॉइस फिलिंग फोर्टीन्थ अगस्त से फिफ्टींथ अगस्त तक चॉइस फिलिंग है और थर्टीन्थ अगस्त तक रजिस्ट्रेशन का डेट है। तो सबसे पहले स्टार्ट कर देते हैं आपके कुछ सिंपल क्वेश्चन से कि सर अगर मेरे को फेज वन में सीट मिला है, अगर मैं उसको रिजेक्ट कर देता हूं तो क्या मैं नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट फेज टू में कर सकता हूं? नहीं स्टूडेंट, फेज टू में पार्टिसिपेट आप नहीं कर सकते हो। हाँ, क्योंकि फेज टू का जो rank आया है, जो फेज टू में पार्टिसिपेट करने का rank दिया हुआ है वो है ट्वेंटी थाउजेंड से एबव, और आपका तो ट्वेंटी थाउजेंड से कम था तभी जाके 1st Phase में बुलाया गया था। तो आप अगर सीट को रिजेक्ट करते हो तो नेक्स्ट राउंड के लिए पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हो। ये पॉइंट को क्लियर कर लो स्टूडेंट। सेकेंड क्वेश्चन ये है कि अगर जिस स्टूडेंट को कोई भी सीट अलॉटमेंट नहीं हुआ है चॉइस फिलिंग के अकॉर्डिंग, तो मैंने क्या किया, एक स्टूडेंट ने मेरे को क्या किया, एक स्क्रीनशॉट भेजा है जिसमें मैंने देखा है कि उन्होंने बताया है कि आप नेक्स्ट राउंड नेक्स्ट फेज के लिए पार्टिसिपेट फिर से कर सकते हो। हाँ, ये चेंज मैंने देखा है, उसके लॉगिन आईडी पे वो मेंशन था कि जिस स्टूडेंट को सीट नहीं मिला है उसके चॉइस फिल के अकॉर्डिंग, तो वो नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट फेज टू में पार्टिसिपेट, मतलब फोर्टीन्थ अगस्त को चॉइस फिलिंग वो फिर से कर सकता है स्टूडेंट, मतलब नया चॉइस फिलिंग कर सकता है। तो मैं उनके लिए सजेशन देना चाहता हूं जिनको अलॉट सीट नहीं हुआ है कि थोड़ा आप कैटेगरी को इंक्रीज करें तब जाके सीट पॉसिबल है, या ब्रांचेज इंक्रीमेंट करें तो उसके अकॉर्डिंग आपको देख लेना है। अगर कोई डाउट हो तो हमारे एक्सपर्ट से आप सलाह ले सकते हो स्टूडेंट। हाँ, मैं पूरा ट्राई कर रहा हूँ आपके मैसेजेस का जवाब देने का। हाँ, कॉल्स का मैं जवाब उतना नहीं दे पा रहा हूं क्योंकि हमारे पास बहुत ही ज़्यादा कॉल्स आ रहे हैं, और इंपॉर्टेंट बात यह है कि छोटी-छोटी बातों के लिए भी स्टूडेंट बार-बार कॉल कर देते हैं। नहीं, आपको जब मैंने एक बार रिप्लाई मैसेज में दे दिया तो वो बात वही होगा। और ज़्यादा इंफॉर्मेशन लेना है तो vit का जो मेल है उस पर करो, वो डेफिनेटली रिप्लाई देंगे।
अगर बात कर लेते हैं किसी स्टूडेंट का सीट अलॉट हो गया है, ठीक है, सीट अलॉट हो गया है, अगर वो स्टूडेंट चाहता है कि मेरा कैंपस या ब्रांच चेंज हो जाए या अपग्रेड हो जाए, वो पॉसिबल नहीं है मेरे हिसाब से। लेकिन एक स्टूडेंट ने मेरे को कॉल करके बताया कि सर जब मैंने vit को कॉल किया तो उन्होंने बताया कि आप फिर से नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हो। मेरे हिसाब से ऐसा नहीं है। एक बार आप क्या करो, अभी पेमेंट का डेट है, पेमेंट का डेट है लगभग 15 अगस्त तक आपके पास समय है पेमेंट का, तो कल 14 अगस्त तक आप एक बार वेट कर लो और लॉगिन कर करके चेक करके देखो क्या आपका कुछ अपग्रेड और एडिटिंग का ऑप्शन आ रहा है या नहीं आ रहा है। मेरे हिसाब से तो नहीं आएगा। जिस स्टूडेंट को सीट अलॉट हुआ है उनको वही सीट होगा, मिलना लेना पड़ेगा, उसमें कोई अपग्रेड नहीं हो सकता है। अगर आपने उसको रिजेक्ट किया तो आपको सीट नहीं मिलेगा और आप काउंसलिंग से बाहर हो जाओगे, मतलब कोई भी सीट आपको नहीं मिलेगा। तो ये क्वेश्चन को समझ लो क्लियर कि ये बात। एक और क्वेश्चन था स्टूडेंट का कि सर मान लेते हैं कि कुछ स्टूडेंट क्या होता है कि वैकेंसी क्रिएट होता है एडमिशन लेने के बाद, तो अगर मैं अभी पेमेंट कर दूं और सीट एक्सेप्ट कर लूं तो क्या मेरा ब्रांच अपग्रेड हो सकता है? नहीं हो सकता है। जिस सीट पे, जिस कैटेगरी पे आपका एडमिशन हुआ है उसी में स्टडी करना पड़ेगा फॉर द 4 इयर्स। ये इन्होंने क्लियर मेंशन कर रखा है, पॉसिबल नहीं है। ऐसा नहीं है कि कॉलेज स्ट्रिक्ट है ऐसे नहीं कर रहे, ऐसा नहीं है, पॉसिबल नहीं है। बताओ अब किस कैटेगरी में कौन सा स्टूडेंट लेना चाहता है, क्या वो अफोर्ड कर सकता है कि नहीं, ये सब पॉसिबल नहीं है एनालाइज कर देना, इसीलिए वो नहीं कर सकते हैं ब्रांच चेंज। अगर vit ने एक बार अलॉट कर दिया सीट को तो वो आपको फुल एंड फाइनल है। क्लियर है स्टूडेंट? हाँ, लेकिन जिनका सीट नहीं अलॉट हुआ है वो क्या कर सकते हैं, 14 अगस्त को 2nd Phase में फिर से चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात था तो मैं आपके सामने ये क्वेश्चंस को लिया हूँ। बहुत सारे क्वेश्चंस थे, मैंने फिल्टर करके आपके सामने क्वेश्चंस को रखे हैं। अब बात एक और आ जाता है कि सर मैं पेमेंट कैसे करूं, मेरे पास लगभग मान लो 10-15 कॉल्स तो ऐसे आ गए कि पेमेंट कैसे करूं। पेमेंट के लिए जब आप लॉगिन आईडी पे जाओगे तो ऐसे ही एक्सेप्ट करना है सीट को अपने, उसके बाद वहीं पे दिख जाएगा ऑनलाइन पेमेंट का ऑप्शन, जिसमें आप क्रेडिट कार्ड से, नेट बैंकिंग से और डेबिट कार्ड से पेमेंट आप कर सकते हो। उसमें दो ऑप्शन दिया हुआ है, एक है 100% पेमेंट करने का जो फीस है आपका, एक है 50% पेमेंट करने का। तो दोनों आपके पास ऑप्शन है, जैसा आपको कंफर्टेबल लगे वैसा आप फिल करके पेमेंट कर देना। एक और है कि सर मैं बैंक से जाके पेमेंट करना चाहता हूँ, हाँ वहीं पे थोड़ा सा ऊपर देखें, ऑनलाइन नेट बैंकिंग के ऊपर देखेंगे तो दिखा हुआ, लिखा हुआ है वहाँ पे कि आरटीजीएस जो निफ्ट है उसका सारा का डिटेल्स दिया हुआ है। तो एक फॉर्म फिल करना है, फॉर्म दिया हुआ है, उसको ले जाके बैंक में उस डिटेल्स के थ्रू आपको निफ्ट या आरटीजीएस कर देना है। फिर आपका कंफर्मेशन जो है वो विदिन आ जाएगा, 1 डेज के अंदर कंफर्मेशन या 1 आवर के अंदर में कंफर्मेशन vit के तरफ से आपको आ जाएगा। अगर नहीं आता है तो आप उस डिटेल को स्क्रीनशॉट लेके vit को मेल कर दो, वो आ जाएगा, टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो ये मैंने सारे क्वेश्चंस लिए। अब मैं क्या करता हूं कि जो फर्स्ट राउंड में जो अलॉटमेंट आया है, कुछ कैटेगरी मेरे पास मेरे पास डाटा इकट्ठा मैंने किया है, कुछ कैटेगरी है, कुछ ब्रांच है, उसको हम लोग देख लेते हैं, हाँ, कि ताकि उससे आप अंदाज लगा सके कि फेज टू में मैं किस तरह से चॉइस फिलिंग करूं, कितने rank तक मिल चुका है। मैंने ये जो डाटा इकट्ठा किया है ये एग्जैक्ट डाटा है, लेकिन ऐसा नहीं कि पूरा डाटा मेरे पास है। जो स्टूडेंट का डाटा मेरे को मिला, जिन्होंने स्टूडेंट मेरे को दिया, मैं उसी को आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं, क्योंकि मेरे पास ऑफिशियल कोई डाटा नहीं आया है और नहीं vit कोई प्रेजेंट करेगा आपके सामने। समझ रहे हो बातों को आप? हाँ, पूरा समझना है चीज़ों को, क्योंकि अगर एक बार गलती कर देने के बाद कुछ अफसोस के अलावा नहीं बचता है। आज मेरे को एक गार्जियन से बात हुआ, वो परेशान थे कि सर मैंने कंप्यूटर साइंस कैटेगरी वन फिल कर दिया, उसके बाद मैंने कर दिया electronics and communication category one, but मेरे को कंप्यूटर साइंस कैटेगरी टू तक भी लेना था, क्या अब पॉसिबल है? मैंने नीचे फिल कर रखा था तो नहीं, इस तरह का कोई बात नहीं आता है। जब आपने ऊपर ही फिल कर दिया कैटेगरी वन इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन और आपके rank पे अलॉट हो गया तो आपको लेना पड़ेगा। तो ऐसा गलती नहीं करना है। कैसे करना है चॉइस Fill फेज टू वाले के लिए एक बार और बता देता हूं मैं। सबसे पहले देखना है कि कितना पैसे आप अफोर्ड कर सकते हो, किस कैटेगरी तक एडमिशन ले सकते हो, उसके अकॉर्डिंग आपको चॉइस फिल कर देना है। जैसे कंप्यूटर साइंस अगर ब्रांच मन है लेने का तो मैं कितने तक पे कर सकता हूं उसको देखते हुए फिल कर देना है। सर उसके बाद मेरे को IT चाहिए तो वो मैं कितने तक, तो जैसे कि मैंने IT का कैटेगरी वन फिल कर दिया, IT का कैटेगरी टू कर दिया, IT का कैटेगरी थ्री कर दिया, बस सर मैं थ्री तक ही ले सकता हूं। तो इस तरह से फिल करना है, गलती नहीं करना है। मैं बार बार बोल रहा हूं, कोई चेंजेस नहीं हो सकता है। आपको vit से हाथ धोना पड़ जाएगा एडमिशन का। समझ रहे हो मेरा कहने का मतलब है। मैं बार बार आपको समझा रहा हूं कि गलती नहीं करना है। मेरे पास जो डाटा है इसमें मैंने इकट्ठा किया है, मेरे पास दो डाटा है जिसमें कंप्यूटर साइंस का डाटा है। कंप्यूटर साइंस का सबसे बात कर लेते हैं, लगभग थर्टी एट हंड्रेड rank है स्टूडेंट का, जिसमें उनको computer science IoT internet of things category one में अलॉट हुआ है वेल्लोर कैंपस में, थर्टी एट हंड्रेड rank में। क्लियर है, समझ रहे हो बातों को? कंप्यूटर साइंस इन, इन आईओटी और कैटेगरी वन। तो बात करते हैं, इससे आप एनालाइज कर लेना कि अगर मेरे को कंप्यूटर साइंस आईओटी वेल्लोर में लेना है तो मैं कितने तक फेज तक फिल कर सकता हूं, कितने कैटेगरी तक कर सकता हूं। ये मेरे पास पहला डाटा था। उसके बाद मेरे पास सेकंड डाटा ये है कि कंप्यूटर साइंस का ही है, लगभग 5700 rank है, मतलब सत्तावन सौ फिफ्टी सेवन हंड्रेड rank है, उसमें स्टूडेंट को मिला है कंप्यूटर साइंस बिजनेस सिस्टम, हाँ कैटेगरी वन में मिला है, मतलब कैटेगरी वन तक इतना एडमिशन मिला है। ये मेरे पास दो कंप्यूटर साइंस का था, तो मैं आपको बता दिया, इससे अंदाज लगा सकते हो कि कैटेगरी वन तक कितना एडमिशन मिला है। कैटेगरी वन का एक और मेरे पास है ट्रिपल ई का जो डाटा है उसमें है लगभग 12,500 रैंक है, जिसमें ट्रिपल ई अलॉट हुआ है वेल्लोर कैंपस में कैटेगरी वन में। तो इससे अंदाज लगा सकते हो कि अगर कैटेगरी वन में 12,500 रैंक तक हुआ है तो कितना जा सकता है category two, category three, category four, category five, मतलब ये देख सकते हो। हाँ, उसके बाद बात कर लेते हैं, एक और मेरे पास डाटा है कि ईसी का मेरे पास डाटा है कि अगर 16,000 लगभग रैंक है तो EC electronics and communication allot हुआ है कैटेगरी टू में, वेल्लोर कैंपस की मैं बात कर रहा हूं, कैटेगरी टू में इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन अलॉट हुआ है कैटेगरी टू में वेल्लोर कैंपस के लिए। अब बात कर लेते हैं वेल्लोर कैंपस में गया है तो थोड़ा अंदाज लगा लो कि कैटेगरी थ्री में कितना जाएगा इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन, कैटेगरी फोर में कैसा जाएगा, कैटेगरी फाइव में कितना जाएगा, तो आप इससे देख सकते हो, उसके अकॉर्डिंग चॉइस फिल कर सकते हो। लगभग रैंक जो है वो 16,500 रैंक है और अलॉटमेंट हुआ है ट्रिपल ई का electrical and electronics engineering category two पे, लगभग 16,000 रैंक है तो कैटेगरी टू पे sorry electrical and electronics engineering allot हुआ है वेल्लोर कैंपस के लिए। अब मैंने इतने बताया, अब मैं आता हूं चेन्नई कैंपस के लिए। मेरे पास जो कंप्यूटर साइंस का जो डाटा है चेन्नई कैंपस के लिए वो है नौ हज़ार छह सौ, नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड rank है, जिसमें आपको कंप्यूटर साइंस अलॉट हुआ है कैटेगरी वन में। तो देख सकते हो कि अगर मान लेते हैं बारह हज़ार चला जाएगा कैटेगरी टू, तेरह हज़ार, अठारह हज़ार, ऐसे करके इंक्रीमेंट कैटेगरी चेन्नई कैंपस के लिए जा सकता है। तो क्या इससे कर सकते हो आप, अंदाज लगा सकते हो कि आपका क्या बजट है, उसके अकॉर्डिंग चॉइस फिल कर सकते हो। एक और मेरे पास डाटा है जिसमें लगभग ग्यारह हज़ार पाँच सौ रैंक है, जिसमें चेन्नई कैंपस में कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग मिला है और कैटेगरी टू में मिला है। नौ हज़ार पाँच सौ तक किसमें मिला था, कैटेगरी वन में, सीएसई में। इसका मतलब समझ लो कि कैटेगरी वन जो है वो कंप्यूटर साइंस का बहुत नीचे वेल्लोर कैंपस का खत्म हो चुका है, तभी तो स्टूडेंट ने चेन्नई कैंपस लिया है। तो ये मैं डाटा आपको प्रेजेंट किया जिसने स्टूडेंट ने मेरे को दिया था, तो आपको इससे अंदाज लगा सकते हो स्टूडेंट कि मेरे को कौन सा ब्रांच का कौन सा प्रीफरेंस देना चाहिए, कैटेगरी देना चाहिए। अगर फिर भी कोई डाउट है तो हमारे एक्सपर्ट से कांटेक्ट करो, मैसेज करो और गूगल फॉर्म का रिप्लाई आपको जाएगा। कल सारे बच्चों को रिप्लाई जाएगा, आप उनसे बात कर लेना डिटेल में, आपको पूरा चीज़ों को समझाया जाएगा। स्टूडेंट होप सो कि अच्छा आपको वीडियो लग रहा है और मेरे को वीडियोस बनाना आपके लिए बहुत ही अच्छा लग रहा है। मैं बार-बार हर जगह से डाटा इकट्ठा करके आपके सामने प्रेजेंट करना चाहता हूं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और सपोर्ट करो ताकि मैं आपके लिए और भी मज़ेदार वीडियोस बनाता रहूं। मिलता है अगले वीडियो में। Bye, take care, see you again.